नमस्ते दोस्तों, आज मैं एक कहानी सुनाती हूँ, जिसका नाम है काला हिरन एक दिन राजकुमार सिद्धार जंगल में शिकारियों के साथ शिका करने गए हाँ उन्होंने जिल के किनारे हिरोणों के जूंड को पाने पीते हुए देखा अचानक राजकुमार की नजर एक काले हिरन पर पड़ी वह काला हिरन हत्बुत था, उसकी आँखे लाल लाल और चंकीली थी शिकारियोंने चाडियों के पीछे छिप कर काले हिरन की उपर जाल डाल दी और उसे पकड़ लिया हिरन को जाल में फसा देखकर सारे हिरन पास आ गए उन में से एक हिरनी आगे आई, उसकी आँखों में आशू थे पर जो मारना है तो हम सब को मार दीजे ऐसा हिरनी ने कहा उनों की एकता देखकर राजकुमार भी हैरान रह गया उसकी बात सुनकर राजकुमार सिदास का मन परिवर्टन हो गया उसने काले हिरन को छोड़ देने का आदेश दिया आज़ा बनने के बाद सिदास ने जंगली जानवरों के शिकार पर रोग लगा दी सिख एकता में बल्ध है हमेशा एकता पनाहे रखिये अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो उसे राइट, शेर और सब्सक्राइब कीजिए